आज का जो वीडियो होने वाला है दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। थंबनेल आपने देख लिया है, सोनी का A sixty seven hundred कैमरे की हम बातें करने वाले हैं। ये जो कैमरा है ना सोनी का अब तक का सबसे best A P S C mirrorless camera है दोस्तों। ये लास्ट ईयर ही लॉन्च हुआ था, जुलाई दो हज़ार तेईस में लॉन्च हुआ था, एक साल होने वाले इस कैमरे को। इस कैमरे के बारे में हम बात करेंगे, जहाँ पे इसका परफॉर्मेंस कैसा है, फोटो वीडियो में इसकी कैसे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं, प्राइस क्या होने वाला है और ख़ास कर किन जोनर्स कैटेगरी के लिए ये कैमरा स्पेशली डिज़ाइन है। दोस्तों वीडियो होने वाला बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और लास्ट में आपको एक बोनस इन्फॉर्मेशन के बारे में बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना दोस्तों। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट किया हो तो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपके साथ में शेयर करता रहता हूँ, सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। सबसे पहले बात करते हैं बॉडी डिज़ाइन और हैंडलिंग कैसा है इस कैमरे का। तो मैंने अपने स्टोर से काफ़ी सारे यूनिट सोल्ड किए हैं। हैंड फील की अगर मैं बात करूंगा तो काफ़ी डीप ग्रिप के साथ है, हैंडलिंग काफ़ी कंफर्टेबल भी है। और अगर यहाँ पे मैं टॉप सरफेस की बात करूँ डिज़ाइन की, ऑफ कोर्स इनके जो मिररलेस डिज़ाइन है काफ़ी अच्छे डिज़ाइन है। यहाँ पे अगर मैं बॉडी की बात करूँ तो सिर्फ चार सौ पचानवे ग्राम का बॉडी है। ऑफ कोर्स एक यूज़र, एक क्रिएटर को एक ऐसी बॉडी की ज़रूरत होती है जो बहुत ही कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट हो। टॉप सरफेस की अगर मैं बात करूँगा, आपको फ्लैट ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पे आपको मोड्स के ऑप्शन देखने को मिल जाता है, शटर स्पीड, रिकॉर्डिंग बटन, एक कस्टमाइज ऑप्शन देखने को मिल जाता है। फ्रंट साइड की अगर मैं बात करूँगा, जहाँ पे आपको एक अपर्चर डायल का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जो चीज़ मिसिंग था ए सिक्सटी सिक्स हंड्रेड में। बैक साइड की बात करूँगा तो आपको वन हैंड कंट्रोल्स के सारे बटन ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं। ऑफ कोर्स इसमें काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं। ई वी एफ की बात करूंगा तो लेफ्ट साइड में ई वी एफ दिया हुआ है, मेन्यू बटन दिया हुआ है और बाकी सारे फंक्शनैलिटी आपको बैक साइड में देखने को मिल जाता है। कैमरे की अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक व्यू फाइंडर की बात करूं, जहां आपको two point three six million resolution dot का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही जो व्यू फाइंडर है ना one twenty P refresh rate को भी सपोर्ट करता है। एल सी डी पैनल की बात करूं, जहां पे आपको one point zero three million resolution dot का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है। साथ ही आपको vari angle and full touch control panel का सपोर्ट आपको देखने को मिल जा रहा है, जो कि क्रिएटर के लिए, एक यूज़र के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। और इस समय सोनी अपने जितने भी न्यूली मॉडल है दो हज़ार बीस के आ, बाद में जितने भी मॉडल लॉन्च हुए हैं, जो कि फुल टच कंट्रोल पैनल आपको देखने को मिल जाता है और ये काफ़ी अच्छा भी है अपने यूज़र के लिए। यहाँ पे अगर मैं यू एस बी पोर्ट्स की बात करूँ, जहाँ पे आपको हेडफोन, माइक का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है एक्सटर्नल, साथ ही आपको यू एस बी सी type का पोर्ट आपको देखने को मिल जाता है फास्ट डिलीवरी, डाटा ट्रांसफ़र और बैटरी बैकअप के लिए। साथ ही अगर मैं बात करूँ यहाँ पे माइक्रो एच डी माइक का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है इस कैमरे में। उसके बाद अगर मैं कार्ड स्लॉट की बात करूँगा तो यहाँ पे आपको यू एच एस सेकेंड का high speed card slot card का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। इस कैमरे में सिंगल कार्ड स्लॉट का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। इस कैमरे के अगर मैं बैटरी की बात करूँ तो ये आपके लिए बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है दोस्तों, क्योंकि इस कैमरे में सोनी का N P F Z hundred battery का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि फुल फ्रेम बैटरी है। बैकअप की बात करूँ, खासकर फोटोग्राफी में जो वन टाइम अगर आप बैटरी चार्ज करेंगे तो पाँच सौ पचास से पाँच सौ सत्तर शॉर्टेज आपको देखने को मिलेगा। ऑफकोर्स वीडियो में भी कम से कम ना तो दो घंटे से ऊपर इसका बैकअप आपको देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं इस कैमरे की इंटरनल कोर specs के बारे में कि परफॉर्मेंस में ये कैमरा कैसा है, photography में ये कैमरा कैसा है, क्या फीचर्स आपको देखने को मिलता है। सबसे पहले सेंसर की बात करें तो कैमरे में छब्बीस मेगापिक्सल का बी एस I sensor लगा हुआ है जो कि एक्समोर आर है। और प्रोसेसर की बात करें, इस कैमरे को बहुत ज़्यादा हाई स्पीड बनाने के लिए ना बायोन्स एक्स are processor का यूज़ किया गया है, जो कि अब तक के जो लेटेस्ट जो प्रोसेसर सेंसर की बात करूँ वो आपको सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। Camera super thirty five sensor A P S C sensor लगा हुआ है। मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था ये जो कैमरा है सोनी का अब तक का सबसे best A P S C camera है, अब जाके पता चलेगा। यहाँ पे मैं I S O value की बात करूँ, जहाँ पे आप हंड्रेड से बत्तीस हज़ार तक के I S O value को आप यूज़ कर सकते हो। बढ़ाना चाहते हो तो आप एक लाख तक बढ़ा सकते हो। इमेज क्वालिटी की बात करूँ, देखिए छब्बीस मेगापिक्सल का अगर कोई सेंसर है, साथ ही साथ अगर बी एस I sensor है तो जो डिटेल एंड इंफॉर्मेशन की बात करूँ बहुत अच्छा आएगा। रिच टोन कलर्स आपको देखने को मिलेगा। और सोनी का अगर मैं कलर साइंस की बात करूँगा, ऑफ कोर्स मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको देखने को मिलेगा। कैमरे की अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूंगा दोस्तों, और आप काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हो जाओगे क्योंकि सोनी ने फर्स्ट ए पी एस सी कैमरे में जो ए आई चिप यूनिट है ना उसका यूज़ किया है, जिससे कि इसका ऑटो focus का जो परफॉर्मेंस है काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। साथ ही साथ डीप लर्निंग टेक्नोलॉजी ऐड होने से जो इसका ऑटो focus का एल्गोरिदम है काफ़ी ज़्यादा पावरफुल हो जाता है। साथ ही रियल टाइम ट्रैकिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है दोस्तों। साथ ही सब्जेक्ट ट्रैकिंग की बात करूँ तो आपको वाइड रेंज ऑफ सब्जेक्ट का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, जहाँ पे human, animal, bird, insect, train, bicycle, motorcycle, aeroplane जैसे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं, जाके रियल टाइम ट्रैकिंग काफ़ी अच्छा है, काफ़ी फास्ट और एक्यूरेट आपको देखने को मिल जाता है। photography के लिए अगर मैं कैमरे में ब्रश शूटिंग की बात करूँ तो मैकेनिकली इलेवन एफ पी एस का सपोर्ट आपको देखने को मिल रहा है। हालांकि हर एक कंपनी अब मैकेनिकली के साथ इलेक्ट्रॉनिकली भी आप सपोर्ट शूटिंग आपको देखने को मिल रहा है ज़्यादातर हर नए कैमरे में। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये camera thousand plus J P G buffer shoot कर सकता है। रॉ की बात करूँ, जो ज़्यादातर रॉ पे शूट करते हैं तो आपको उनसठ कंप्रेस्ड रॉ का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे एक और रॉ का सपोर्ट आपको देखने को मिलता है जो कि लॉसलेस कंप्रेस्ड रॉ सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, जहाँ पे तेईस इमेज को आप क्लिक कर सकते हो। कैमरे की अगर मैं बात करूँ, जहाँ पे आपको फाइव एक्सेस का मैकेनिकली we are support आपको देखने को मिल जाता है। बॉडी में we are shift है ताकि आप एक लोअर शटर स्पीड में शूट कर सको। साथ ही साथ अगर आप मूवी शूट कर रहे हो तो काफ़ी स्टेबल फुटेज का सपोर्ट आपको देखने को मिले। photography के लिए इस कैमरे में भी आपको H E I F file format का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि टेन बिट को सपोर्ट करता है।
जो आउटडोर शूट करते हैं, नेचर शूट करते हैं, लैंडस्केप शूट करते हैं, वाइल्ड लाइफ शूट करते हैं, जहाँ पे आपको एडिटिंग के लिए बाद में आउटपुट आप लेते हैं कंप्यूटर से, तो आपको अच्छे कलर टोन डिटेल्स इंफॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही काफ़ी सारे क्रिएटिव यहाँ पे आपको प्रोफाइल देखने को मिल जाता है इमेजेस में, जहाँ के आप मूड्स के साथ, आप अपने सिचुएशन के साथ आप इसको अलग अलग कंडीशन में क्लिक भी कर सकते हैं। अब तक आपके साथ मैंने शेयर किया है कैमरा के परफॉर्मेंस के बारे में, साथ ही फोटोग्राफी में आपको क्या फीचर्स देखने को मिलते हैं। ऑफ कोर्स परफॉर्मेंस काफ़ी हाईली है, फोटोग्राफी में भी काफ़ी अच्छे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं। अब बात करते हैं वीडियो के बारे में। वीडियो में क्या एडवांस फीचर्स आपको देखने को मिलता है। कैमरे की अगर मैं हाई रेजोल्यूशन की बात करूँ तो कैमरा फोर के वन ट्वेंटी पी और हंड्रेड पी को सपोर्ट करता है, बट यहाँ पे आपको ना क्रॉप फैक्टर का ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आप वन ट्वेंटी पी पे शूट कर रहे हो तो फोर के में भी सुपर स्लो मोशन का इफेक्ट्स आपको देखने को मिलेगा। साथ ही कैमरा फोर के फिफ्टी और सिक्सटी पी को सपोर्ट करता है। यहाँ पे एडवांस क्या देखने को मिलता है, कैमरे में सिक्स के का ओवर सैम्पलिंग आपको देखने को मिलता है। जो डिटेल एंड इन्फॉर्मेशन है वो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा। फुल एच डी की बात करूँ तो वन ट्वेंटी पी नॉर्मल और इनबिल्ट स्लो मोशन आपको देखने को मिल जाता है, जहाँ पे एट बिट और टेन बिट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। फोर के में भी आपको टेन बिट फाइल का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, स्पेशली कलर ग्रेडिंग के लिए, हाई डायनेमिक रेंज के लिए। अगर आप जैसे फिल्म शूट करते हैं, छोटे मोटे कंटेंट क्रिएटर बेस पे वीडियो शूट करते हैं, इस कैमरे में आपको एस लॉग थ्री का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा, ten bit four two two को सपोर्ट करता है। साथ ही साथ आपको एस सिनेटोन के प्रोफाइल पिक्चर देखने को मिलेगी, जो कि उनके प्रोफेशनल मॉडल से लिए गए हैं, जहाँ पे आपको सिनेमैटिक शूट करना है, सिनेमैटिक कलर्स के साथ आप इन सभी चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं। सोनी के अगर मैं फाइल फॉर्मेट कोडेक की बात करूँ तो मुझे पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है, क्योंकि इनका जो एक्स ए वी सी का जो ऑप्शन आता है ना, जो कम स्टोरेज लेता है बट डिटेल एंड इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा आता है। फाइल कोडेक की बात करूंगा तो आपको काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप normal full full H D four K shoot कर सकते हो, इंट्रा जैसे ऑप्शन आप शूट कर सकते हो। ऑफकोर्स इसमें भी आपको इंट्रा वर्जन देखने को मिल जाता है एच डी फोर के दोनों में, और फोर के में एच एस वर्जन भी आपको देखने को मिल जाता है। अगर फोर के नॉर्मल से थोड़ा सा आपको हैवी शूट करना है तो आप कर सकते हो। तो पर्सनली काफ़ी अच्छा ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे अगर मैं वीडियो में रियल टाइम ट्रैकिंग की बात करूँ तो देखिए ए आई चिप का यूनिट लगने से कैमरे में of course auto focus photography में काफ़ी ज़्यादा बेस्ट हो जाता है। साथ ही साथ वीडियो में अगर मैं रियल टाइम ट्रैकिंग की बात करूँ, ऑटो focus की बात करूँ, ऑटो focus एल्गोरिदम की बात करूँ, तो काफ़ी नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस आपको देखने को मिलता है। अब जो ए आई यूनिट जो चिप है उसके लगने से जो कैमरे में कुछ अदर जो फीचर्स परफॉर्मेंस है, खासकर वीडियो में जब आप यूज़ करते हो काफ़ी अच्छा हो जाता है। जैसे मैं बात करूँ, जब भी आप मूवी शूट करते हो तो एक्टिव इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। हालांकि स्लाइटली आपको यहाँ पे क्रॉप फैक्टर देखने को मिलेगा, बट आप अगर थोड़े से मूवमेंट फुटेज को शूट करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा स्टेबल हो जाता है। साथ ही इस कैमरे में आपको ऑटो फ्रेमिंग का भी सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है, जो कि एक क्रिएटर के लिए ना बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। इसका आ, मैं फ्यूचर में कभी ना कभी वीडियो बनाऊंगा ऑटो फ्रेमिंग आ, कैसे काम करता है। साथ ही साथ इस कैमरे में आप कस्टम लट को भी अप्लाई कर सकते हो, focus ब्रीथिंग जैसे कंट्रोल्स आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ ही दोस्तों अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग भी करना चाहते हो तो ये फोर के लाइव स्ट्रीमिंग भी करता है। कनेक्टिविटी की बात करूँ तो कैमरे में वाईफाई, ब्लूटूथ सारी कनेक्टिविटी का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। डायरेक्ट आप उनके ऐप से लाइव पे भी अपने वीडियोस को शेयर कर सकते हो। दोस्तों प्राइस की अगर मैं यहाँ पे बात करूँगा तो स्क्रीन पे मैं प्राइस एम आर पीज़ में शेयर करते रहूँगा दोस्तों। ऐसा नहीं है सिर्फ एम आर पी शेयर करूँगा, मैं डिस्काउंट के बारे में भी बात करूँगा। तो ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है जहाँ पे आप बॉडी परचेज़ कर सकते हो, सोलह पचास किट परचेज़ कर सकते हो जिसको एल किट कहा जाता है, और एम किट परचेज़ कर सकते हो जहाँ पे अठारह सौ पैंतीस का ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। A P S C camera है तो जो ए पी एस सी के लेंसेज है वो किट आपको देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ बहुत सारे A P S C lenses already हैं सोनी के पास ई माउंट के, जो कि आप उनके लेंसेज को यूज़ भी कर सकते हो। देखिए ओपन माउंट है, लेंस की कोई कमी नहीं है। ऑफकोर्स थर्ड पार्टी में भी काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, बट मैं तो यही रिकमेंड करूंगा कि आप सिर्फ सोनी कैमरा के लेंसेज एक्सेसरीज को यूज़ करें, जहां पे आपको ज़्यादा benefit, colour information, detail performance आपको देखने को मिले। यहाँ पे अगर मैं बॉडी की बात करूँगा आफ्टर डिस्काउंट तो ये आपको एक लाख पंद्रह से सोलह हज़ार में आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि प्राइस इसका बहुत अच्छा है, ज़्यादा हैवी प्राइस भी नहीं है। वहीं पे अगर मैं बात करूँगा सोलह पचास का जो बेसिक किट आता है नॉर्मल, जो जिसके साथ एक लाख पच्चीस हज़ार के आसपास आराम से देखने को मिल जाएगा। बट अगर मैं एम किट की बात करूँ अठारह सौ पैंतीस किट की, जहाँ पे डिस्काउंट करने के बाद ये जो कैमरा है ना वो एक लाख पैंतालीस हज़ार के आसपास चले जाता है, क्योंकि थोड़ा सा अच्छा लेंस है जहाँ पे वाइड एंगल टेले दोनों आप यूज़ कर सकते हो। डिटेल इन्फॉर्मेशन उस लेंस के बहुत अच्छा है, एलिमेंट्स बहुत अच्छे लगे हुए हैं, तो उस लेंस को भी आप परचेज़ कर सकते हो। अब बात करते हैं दोस्तों जोनर्स ऑफ कैटेगरी की, किन यूज़र्स को ये कैमरा स्पेशली दिया जाए, रिकमेंड किया जाए। तो सबसे पहले मैं तो उन कंटेंट क्रिएटर्स के लिए ये कैमरा रिकमेंड करना चाहता हूँ जो स्पेशली इस कैमरे को यूट्यूब पर्पस के लिए लेना चाहते हैं, चाहे आप रील्स बना लो, चाहे शॉर्ट्स बना लो, आप वीडियो यूट्यूब से वीडियो बना लो, लाइव स्ट्रीमिंग कर लो। साथ ही साथ ब्लॉगर्स, अगर आप इस कैमरे को परचेज़ करना चाहते हो तो डेफिनेटली ये उनके लिए भी बहुत बेस्ट कैमरा है। देखिए बहुत ही कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट है, साथ ही साथ सिर्फ चार सौ पचानवे ग्राम की बॉडी है, अच्छा बॉडी डिज़ाइन हैंडलिंग है, वेरी एंगल सपोर्टेड है, फुल टच कंट्रोल पैनल आपको देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ live stream bloggers, YouTubers of course इस कैमरे से कर सकते हो।
वेडिंग से रिलेटेड अगर मैं बात करूँ तो मैं बिल्कुल रिकमेंड करना चाहूँगा उन यूज़र्स के लिए जो चौंसठ सौ छियासठ सौ कैमरा सर्च कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि थोड़ा सा अगर प्राइस अगर मैं हाई जा सकूँ, क्या मेरे लिए ये अच्छा कैमरा रहेगा, तो बिल्कुल ऑफ कोर्स उनके लिए सिक्सटी सेवन हंड्रेड कैमरा बहुत ही बेस्ट कैमरा रहेगा। जहाँ पे वेडिंग में जो लोग एंट्री करते हैं, जो थोड़े बहुत सीखने के बाद एक बेस्ट कैमरा परचेज़ करने के बारे में सोचते हैं कम बजट में, सोनी का A sixty seven hundred camera दोस्तों, जहाँ पे सेंसर की बात करूँ तो छब्बीस मेगापिक्सल का बी एस I sensor आपको देखने को मिल जाता है। सेंसर का इमेज क्वालिटी, डिटेल, कलर्स बहुत अच्छा है, नो डाउट। जहाँ पे आपको ए आई प्रोसेसर यूनिट देखने को मिल जाता है, जहाँ पे कैमरे का जो ऑटो फोकस का एल्गोरिदम है, डीप लर्निंग टेक्नोलॉजी के साथ ये काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। साथ ही वीडियोग्राफी की बात करूँ, जहाँ पे आपको फोर के वन ट्वेंटी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है, सिक्स के का ओवर सैम्पलिंग देखने को मिल जाता है, colour depth, high dynamic range, अगर हैवी वर्क फ्लो करना चाहते हैं, एडिटिंग करना के डिटेल ज़्यादा चाहते हैं, एस लॉग थ्री का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। Camera ten bit four two two को सपोर्ट करता है, एस सिनेटोन ऑप्शन देखने को मिल जाता है। खासकर इसमें ना ऑटो फ्रेमिंग ऑप्शन देखने को मिल जाता है, एक्टिव इमेज स्टेबलाइजेशन का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। मतलब एक वेडिंग यूज़र्स के लिए भी तो मैं बिल्कुल रिकमेंड करना चाहूँगा, जहाँ पे वो एंट्री लेवल पे शुरुआत कर रहे हैं, अच्छा कैमरा चाहिए photography videography के लिए, डेफिनेटली वो परचेज़ कर सकते हैं। साथ ही साथ स्पोर्ट्स वाइल्ड लाइफ की भी बात करूँगा, क्योंकि ऑटो फोकस की बात करूँगा बहुत इन्हेंस है इस कैमरे में। Subject tracking, wide range of subject tracking यहाँ पे डिटेक्ट करता है, जहाँ पे ह्यूमन एनिमल का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाता है। स्पोर्ट्स की बात करूँगा तो हाँ, एफ पी एस थोड़ा कम है, तो जे पी जी तो देखिए एक प्रोफेशनल यूज़र जे पी जी कम से कम यूज़ करता है, रॉ शूट करना उनको पसंद है। बफर मेमोरी की बात करूँ तो थाउजेंड प्लस जे पी जी है, फिफ्टी नाइन कंप्रेस्ड रॉ को भी शूट कर सकते हैं। डेफिनेटली वो एक एंट्री लेवल पे जहाँ पे वो शुरुआत करना चाहते हैं अपने वाइल्ड लाइफ को भी, तो डेफिनेटली परचेज़ कर सकते हैं। पहला तो ये आपको A P S C camera मिल जाता है, जहाँ पे आप कोई भी लेंस अगर इस कैमरे के साथ अटैच करेंगे तो वो वन पॉइंट फाइव से क्रॉप हो जाएगा, पाँच सौ एम एम लगाएंगे साढ़े सात सौ का काम करेगा। तो ये बेनिफिट एक वाइल्ड लाइफ यूज़र को देखने को मिल जाता है, स्पोर्ट्स यूज़र को देखने को मिल जाता है। तो मैं इतने सारे जोनर ऑफ कैटेगरी को ये कैमरा रिकमेंड करूँगा। साथ ही साथ पर्सनल यूज़ भी करना चाहते हो, नो डाउट दोस्तों ये कैमरा परचेज़ कर सकते हो दोस्तों। तो कंटेंट क्रिएटर बेस पे यूट्यूब ब्लॉगिंग कर लो, वेडिंग में फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कर लो, डेफिनेटली ये सभी के लिए एक बहुत ही बेस्ट ऑप्शन है। एम आर पी आपके साथ शेयर कर दिया है, परफॉर्मेंस आपके साथ मैंने शेयर कर दिया है, फोटोग्राफी वीडियोग्राफी सारे फीचर्स। ओवरऑल कैमरा की बात करूंगा तो इस प्राइस में आने वाला ना ए वन कैमरा है दोस्तों। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, फिर भी कोई डाउट होगा तो कमेंट करके पूछ लेना, उसका रिप्लाई मैं ज़रूर दूंगा दोस्तों। और जैसे कि मैं हर हफ्ते कौन जो कमेंट्स वाले वीडियो है वो आपके साथ में शेयर कर ही रहा हूँ दोस्तों। चैनल पे अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो दोस्तों आपके साथ में शेयर करता रहता हूँ। सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए।
बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना ताकि कोई भी दोस्तों आपसे वीडियो मिस ना हो जाए। चलिए दोस्तों, एक जल्दी नए वीडियो में आपके साथ मिलेंगे, तब तक के लिए गुड बाय, अपना ध्यान रखिए।